डबसकार यूपी नौ बचे में आप सभी का बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ मैं अमंदीब खबरों के शुरुवात करेंगे दिल्ली में कॉंग्रस चुनाव समीती की बैठा कोई जिसमें अमेटी और राइबरेली सीट पर चर्चा हुई है सुत्रों के हवाले से खबर है कि चुनाव समीती के सभी सदस्यों ने राखुल गांदी और साती प्रियंका गांदी वाटबरा को अमेटी और राइबरेली से चुनाव लड़ानी की रिक्वेस्ट की है यूपी कॉंग्रस इकाई ने इस बात पर विश्य जोर दिया है कि कॉंग्रस अध्यक्ष मलिकारजुन खडगे इस पर अंतिम निड़े लेंगे जल्द हो सकता एलान कि अमेटी और राइबरेली से कौन चुनाव लड़ेगा हाला कि कॉंग्रस के तमाम नेताओं की तरब से ये रिक्वेस्ट की गई है कि अमेटी और राइबरेली से प्रियंका गांधी और साती राहुल गांधी चुनाव लड़े तो अमेठियो और राइबरेली सीट जहां से कॉंग्रेस पार्टी की तरब से कैंडिडेट का एलान नहीं क्या गया है और पहले जानकारी ये सामने आ रहे थी कि वाइनट सीट पे एलेक्शन हो जाएगा उसके बाद में अमेठी का रूप करेंगे राहूल गांदी लेकिन कल चडशा होई बैठा कोई मीटिंग होई और उसके बाद पे आप फाइनल फैसला मलिका अरजुन खडगे लेंगे जो की कॉंग्रस पार्टी के रास्ट्य अध्यक्ष है और साथी लखनाउ से संकेत मिश्टा हमारे साथ में जुड़ गए है समवनाता अमेठी से पपू पांडे जुड़ गए है सबसे पहले संकेत में आपी के पास में आऊंगे कल बैठक हुई आप माना जा रहा है कि जल्द ही मलिका अरजुन खडगे फाइनल फैसला लेंगे तो क्या आप यह माना जाए कि राइबरेली सीट से प्रियंका गांधी वाडवरा और अमेठी से राखुल गांधी चुनाफ लड़ेंगे और जल्दी अपना नामंकन भी दाखिल कर सकते हैं बिल्कुल जाहिट सी बात है दरसल कॉंग्रेस की अगर उत्तर प्रदेश में सीटों की बात की जाए तो राइबरेली की ही लोगसभा सीट कॉंग्रेस के पास में खाते में है जो उत्तर प्रदेश में पूरी तरीके से कॉंग्रेस की सभी लोगसभा सीटों पर कॉंग्रेस नहीं है सिर्फ एक सीट पर कॉंग्रेस के सोनिया गांधी सांसद रहीं और सोनिया गांधी अब रास्तवा पहुच गई है ऐसे में राइबरेली की सीट खाली हो गई है अब चर्चा यह है कि राइबरेली से प्रियंका गांधी ना मंकन कर सकती है वहीं अगर अमेठी की बात की जाए तो अमेठी से इसमती इरानी सांसद हैं बाती जंता पार्टी से केमरे मंत्री हैं ऐसे में अब अमेठी की सीट से राहुल गान्दी न मंकन कर सकते हैं, ऐसर सूतरों की मानेत हो दरसल कॉंग्रेस पाथी की ये कोसिस है कि उत्तरपर्देश में जो इनकी दो सीटे लोक सभा की जिन पर कॉंग्रेस की स्थिती बेहतर हो सकती है अगर मेनत करते हैं, तो कहीं न कहीं कॉंग्रेस पार्टी अब यहां से भी मजबूत दावेदार उतारने की मजबूत प्रत्यासी उतारने की तैयारी में है और पिछले दिनों मलिकार जुन खड़गे का बयान भी था कि चोकाने वाले प्रत्यासी होंगे राइबरेली और अमेठी पर तो जाहिड सी बात है कि अमेठी की लोग सभा सीट पर राहूल गांधी प्रत्यासी हो सकते हैं और राइबरेलिक सीट पर प्रंका गांधी को चुनावी मैदान में उता सकते हैं दरसल कॉंग्रेस यही दो सीटे ऐसी है जिन पर चुनाव लड़ने की स्थिती में है और उत्तर प्रदेश में जो गटबंधन है समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी का तो ऐसे में इसका फाइदा भी कॉंग्रेस को मिलेगा जाहिड सी बात है अब कॉंग्रेस की पूरी वियो रचना करने में जुटी हुई है संकेत बीजेपी असी में से सीटे जीतने का दावा कर रहे है अलाकि कॉंग्रेस पार्टी अपने गढ़ को कैसे बचा पाती है ये कही ना कहीं कॉंग्रेस पार्टी के लिए एक बड़ी चुनोती भी रहने वाला है अमेठी चलते हैं जहां से पपू पांडे जुड़ गए है पपू हलाकि जो फाइनल फैसरा होगा वो दिल्ली में होगा मलिक अरजुन खडगे लेंगे लेकिन अमेठी में आप क्या हल चल देख पा रहे हैं क्योंकि इससे पहले हमने वो तस्वीरे भी देखी जब राहूल गांधी के समर्तन में पोस्टर लगाए गए थे और मांग की गई थी कि राहूल गांधी अमेठी से चुनाव लड़ें जी बिल्कुल आपको बता दें अमेठी की जनता के साथ साथ अमेठी के कॉंग्रेसी इस बात का इंतजार कर रहा है कि अमेठी संसदिय सीट से कौन प्रत्यासी होगा हाला कि कयास लगाया जा रहा है कि गांधी परिवार से राहूल गांधी या प्रियंका गांधी होगी अमेठी का अस्थानिय कॉंग्रेस संगठन ये दावा कर रहा है कि वो ग्रामेड छेत्रों में अपना प्रचार प्रशार कर रहा है और जल्द ही राहूल गांधी यहां आएंगे और अपना नामांकन करेंगे और एक मजबूत प्रत्यासी के तोर पर यहां से चुनाव लड़ेंगे और एक बड़ी जीत दर्च करेंगे लेकिन आपको ये बता दे जिस तरह से अमेठी सांसद इस्मिती रानी अमेठी में लग इस्मिती रानी के साथ कंदे से कंदा मिला रहा है तो अब बहुत देर हो चुकी है जितनी देर कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से की जा रही है अमेठी में भाजपा ग्राउंड लेबल पे उतनी मजबूत हो रही है हलाकि कॉंग्रेस की तरफ से ये दावा जरूर किया जा रहा है कि राहूल गांधी अमेठी आएंगे अमेठी से चुनाव लड़ेंगे लेकिन ये इंतजार खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है अभी एक दिन पूर्व जिस तरीके से दिल्ली में सीजी की बैठक हुई है उसमें राहूल गांधी और प्रियंका गांधी के नाम को बत और किया जा रहा है कि एक दो दिन का और इनतजार है उसके बाद इस्टि किलियर हो जाएगी कि अमेठी सीट से गांधी परिवार का प्रत्यासी कौन होगा वहीं सूत्रों की माने तो ये भी चर्चा चल लई है कि अमेठी सीट से प्रियंका गांधी वड्रव मैधान में उ प्रियंका गांधी यहां से चुनाव लड़ सकती है आप वहाँ पर सियासी हलचल क्या देख पा रहे हैं और साथी कारेकर्टाओं में कितना उत्सा है जी आपको बताना चाहेंगे कि कॉंग्रेस के कारेकर्टा लगातार इस बात को लेकर लड़ेगा कॉंग्रेस का जो संगठन है वो ग्रामीडी लाकों में लगातार चोटी-चोटी बैठा करके अपने पूटरों को कन्विंस करदे में जुटा हुआ है कि यहां पर मेहरो गांधी परिवार का कोई सदस चुनाव लड़ेगा और ये इतनी फूल्फरूव सीट है कि भले यहां पर विधान सवा की सीटे अब कांग्रेस नहीं जीत रही लिकिन लोत्बा के कि सुणाव में वो चाहरे 14 का सुणाव हो चाहरे 19 का चुनाव हो यहां पर कोंग्रेस अपनी जीत दर्ड की इसके बाद कॉंग्रेस का नेश्ट ये मान रहा है कि ये विलकुल सेफ सीट है जिसे जो है यहाँ पर जो भी नहरू गांदी परिवार का जो सदस चुनाव लड़ेगा वो यहाँ पर जीत दर्ड करेगा लाइबली के जो लोकल वोटर है वो भी इस बा जा सकती है बीजेपी के जोली में जा सकती है ठीक है अब लखनाव चलते हैं संकेत मिश्टा हमारे साथ पर जुड़े हुए हैं संकेत बीजेपी पूरी कोशिश कर रही है इन दो सीटों पर ढ़ीत दर्ड करने की वही बसपा की बात कर ली जाए या बाकी विपक्षी जो हैं उनकी तरब से भी पूरा जातिगत समीकरन बैठा कर कोशिश की गई है कि जादा से जादा वोट वो अपने पाले मिला सके अब ऐसे में क्या कॉंग्रस पार्टी की कह सकते हैं कि चुनौती और भी जादा बढ़ गई है क्योंकि जातिगत समीकरन की लिहास से देखे तो अगर बसपा अपने वोटर्स को साधने में कामियाब होती है तो एक तरह से कह सकते हैं कि कॉंग्रस पार्टी के मुश्किले बढ़ सकती हैं फिर बिल्कुल जाहिर सी बात है कि अमेठी की अगर सबसे पहले लोग सवा सीट की बात की जाए तो वहाँ पे केंडरी मंत्री इस्मृती रानी सांसद हैं और भारती जनता पार्टी से वो इस बार अमेठी से प्रत्यासी दिये हैं इसमृती रानी लगातार बैटके कर रही हैं ताबर तोड बैटके कर रही हैं आज भी वो अध्या में रामलला के दरसन करेंगी उसके बाद लामांकन करेंगी लेकिन इतना तय माना जा रहा है कि अमेठी में जो भारती जनता पार्टी ने चुनावी वियूरचना किये उस पार्टी की यानि की सफा के लोग भी भाज़पा में आ गए और राय बरिली की बात करें राय बरिली से जो बागी विधायक है मनोज पांडे उनके भी परिवार के लोग लगातार और मनोज पांडे समाजवादी पार्टी से पूरी तरीके से वालग हो चुके हैं सिर्फ वो सदस से भर हैं और विधायक भर हैं समाजवादी पार्टी के लगातार वो अपने चुनावी प्रचार अभियान में जुटे हुए हैं। तो जाहिर सी बात है कि अमेठी और राय बरिली को भारती जनता पार्टी वहाँ पर मजबूत चुनावी ब्यू रचना कर रही हैं। ठीकी जनता पर कितना असर पड़ता है और साथी क्या कॉंग्रस पार्टी इस बार इस सीट को बचा पाती कई सारी सवाल हैं। आप तीनों का जानकारी साचा करने के लिए बहुत शुक्रिया।